नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी वर्तमान में हमारी जो क्लासेस चल रही है वो rajasthan high court LDC exam 2020 के लिए आपकी क्लासें वो चल रही है। और ये क्लासें आपकी अभी हिन्दी व्याकरण की चल रही है, जिसमें हम रोज़ाना क्या है 50 क्वेश्चन है उसका एक पूरा सेट है वो करते हैं। यानी आपका ये ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट होता है rajasthan high court group D और rajasthan high court LDC exam 2020 के लिए। अगर आप rajasthan high court group D की तैयारी करें तो भी ये क्लास आपके लिए क्या है बहुत ही महत्वपूर्ण है। अदरवाइज अगर आप एलडीसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ही है, क्योंकि ये जो 50 क्वेश्चन है ये आपके जो rajasthan high court LDC का आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग क्या आपके लिए जाते हैं। यानी जो पीछे एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं उन्हीं क्वेश्चन का एक 50 क्वेश्चन का एक सेट है वो आपको दिया जाता है तैयार करके। और बहुत से स्टूडेंट है वो डेली क्या है क्लास ज्वाइन करते हैं और अपने नंबर भी देखते हैं कितने नंबर आए और कितने सही हुए कितने गलत हुए। अगर कोई क्वेश्चन मेरी तरफ से गलत होता है तो वो क्या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते हैं कि सर आपका ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का उत्तर है वो आपका गलत था, तो इसका ये आना चाहिए। तो उन सभी को क्या है एक बार तहे दिल से शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपको बताना है कि अशुद्ध पर्यायवाची का आपको क्या चयन करना है। अशुद्ध पर्यायवाची का चयन कीजिए, चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। तो क्या आएगा इसमें, अशुद्ध पर्यायवाची बात करें तो इसमें अनल है, ये क्या है एक इसका पर्यायवाची नहीं अंधकार का। बाकी तिमिर है, तमिस्त्र है और तामस है, ये सभी क्या है अंधकार के पर्यायवाची है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है अग्नि का जो पर्यायवाची नहीं है इनमें से कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। तो चार ऑप्शन जल्दी से देख लें और इसका उत्तर आपको देना है जल्दी से जल्दी। तो क्या आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी आएगा अनिल। बाकी पावक, कृशाणु और दहन ये तीनों क्या है अग्नि के पर्यायवाची हैं। अनिल है ये वायु का पर्यायवाची होता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि अमृत का इनमें से कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें गरल, गरल आएगा। बाकी क्या है अमी, सोम और पीयूष, ये तीनों क्या है अमृत के पर्यायवाची शब्द है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि आंख का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है इनमें से। आंख का पर्यायवाची शब्द बताना आपको कौन सा नहीं है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। तो चार ऑप्शन में से क्या आएगा इसमें सही जवाब, ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें अंत। और बाकी क्या है दृग है, चक्षु है, लोचन है, ये तीनों क्या है आंख के पर्यायवाची है। बाकी ऑप्शन नंबर डी है ये क्या है आंख का पर्यायवाची नहीं है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर 5 से लेकर क्वेश्चन नंबर 8 तक आपको विलोम शब्द बताना है। खंडन का विलोम बताइए, विलोम बताना मैं लिख देता हूँ यहाँ पे।
विलोम। खंडन का आपको विलोम बताना है कौन सा है। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया है खंडन का आएगा मंडन, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है आयात का बताना आपको विलोम शब्द बताना है आयात का क्या आएगा। तो आयात का तो आप आमतौर पे हम सुनते हैं आयात निर्यात होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जिसने किया है बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है सुमति का विलोम शब्द क्या होगा। सुमति का विलोम शब्द आपको बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने विराजमान है। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा, सुमति का आएगा कुमति, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है उपेक्षा का विलोम शब्द बताना है कौन सा आएगा इनमें। उपेक्षा का विलोम शब्द बताइए। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने विराजमान है। बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं और इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी आएगा, अपेक्षा आएगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर डी किया है बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निष्कलंक का उपसर्ग बताना है। निष्कलंक शब्द है, इसमें उपसर्ग बताना आपको कौन सा है। उपसर्ग लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, तो उपसर्ग बताइए इसमें निष्कलंक में उपसर्ग कौन सा है। तो कलंक अलग हो जाएगा और बचेगा निश, तो ऑप्शन नंबर ए जिसने किया है बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है दुष्चरित्र का, दुष्चरित्र शब्द में उपसर्ग बताएं। दुष्चरित्र शब्द में उपसर्ग बताना आपको, तो इसमें आपका जो चरित्र तो अलग हो जाएगा और दूसरा रह जाएगा, तो क्या आएगा ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है अध्ययन में कौन सा उपसर्ग है। अध्ययन में उपसर्ग बताना आपको कौन सा शब्द यानी कौन सा उपसर्ग है वो इसमें प्रयुक्त हुआ है। तो चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें, अधि आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है दुर्भावना। दुर्भावना में उपसर्ग बताना आपको कौन सा है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने विराजमान है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया है दुर बिल्कुल सही जवाब आएगा, भावना अलग हो जाएगा, दूर रह जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है गायक शब्द में प्रत्यय बताना आपको। ये क्वेश्चन आपके प्रत्यय से संबंधित है। प्रत्यय यानी तेरह से लेकर सत्रह नंबर क्वेश्चन तक आपको क्या है प्रत्यय बताने हैं। तो बताइए कि गायक शब्द में प्रत्यय कौन सा है। तो क्या आएगा इसमें सही जवाब आएगा इसमें ऑप्शन नंबर बी अक आएगा इसमें, अक, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है डालू में प्रयुक्त प्रत्यय बताना है। डालू में प्रत्यय बताएं, तो जिसने भी ऑप्शन नंबर डी किया है बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है मानवीय में प्रत्यय कौन सा आएगा। मानवीय शब्द में प्रत्यय बताना आपको, चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी आएगा, इसमें ई आएगा, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है जंगली में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है। जंगली में कौन से प्रत्यय का उपयोग हुआ है वो आपको बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। तो इसमें आएगा सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आएगा, ई आएगा, इसमें ई बड़ी आएगा, ध्यान रखना इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है आंखें फाड़ कर देखना मुहावरे का अर्थ है। आंखें फाड़ फाड़ कर देखना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। आपको उचित समय भी दिया जा रहा है कि इतने समय में आप क्या इसका उत्तर दे सकते हैं। तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, आश्चर्य से देखना बिल्कुल सही जवाब है। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी चुना है वो अपने एक या दो नंबर जोड़ सकते हैं, क्योंकि एलडीसी के लिए दो नंबर का क्वेश्चन है और राजस्थान हाई कोर्ट के ग्रुप डी के लिए एक नंबर का क्वेश्चन है। आपको बताना है ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ है। बताइए ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ कौन सा है। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और इसमें जो सही जवाब होगा आपका वो होगा ऑप्शन नंबर डी आएगा, बहुत दिनों बाद दिखाई देना। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ क्या है। ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने आ चुके हैं, बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी, मुंह तोड़ जवाब देना बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर बी जिसने किया है वो अपने नंबर है वो पूरे के पूरे जोड़ सकते हैं इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि आंखें बिछाना मुहावरे का अर्थ है। आंखें बिछाना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपके सामने है और इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रेम से स्वागत करना बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि प्रत्युत्तर का सही संधि विच्छेद होगा। प्रत्युत्तर का आपको सही संधि विच्छेद बताना है। चार ऑप्शन में से जो भी सही लगे आपको उसको नोट डाउन कर लो। और इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा, प्रति प्लस में उत्तर आएगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया है वो अपना एक नंबर जोड़कर आगे बढ़ सकते हैं। बताइए स्वागत में प्रयुक्त संधि का नाम है। स्वागत में प्रयुक्त संधि का नाम है तो क्या आएगा चारों ऑप्शन में से वो आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा यण संधि। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि है। व्यंजन संधि बताएं चारों में से किसमें है और सही जवाब आपको देना है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया है सत्कार बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निराधार में प्रयुक्त संधि है। निराधार में प्रयुक्त संधि आपको बताना है। तो निराधार में प्रयुक्त संधि होती है वो विसर्ग संधि होगी, ध्यान रखना ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है आयु में बड़ा व्यक्ति जो वाक्यांश के लिए एक शब्द है वो आपको बताना है। आयु में बड़ा व्यक्ति क्या कहलाता है बताइए। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया है ज्येष्ठ बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है प्रत्युत्पन्नमति यानी प्रत्युत्पन्नमति क्या होता है, इसके लिए पूरा वाक्य बताना है। इसके लिए पूरा वाक्य बताना आपको, तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा, जो तत्काल उत्तर देश के, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है हमेशा रहने वाला, हमेशा रहने वाला वाक्य के लिए आपको एक शब्द बताना है। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने हैं, तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए आएगा शाश्वत। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है दूर की देखने वाला के लिए एक शब्द आएगा। दूर की देखने वाला वाक्य के लिए आपको बताना है कि एक शब्द कौन सा आएगा इसमें, वो आपको बताना है। तो इसमें आएगा दूरदर्शी, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि वह इस समय पुस्तकालय में ही होगा। आपको ये बोल्ड अक्षर दिख रहा होगा पुस्तकालय, ये हो सकता है भाई शुद्ध शब्द हो, हो सकता है अशुद्ध हो। तो आपको बताना है कि इसकी जगह कौन सा जो शब्द आएगा, नीचे चार ऑप्शन दे रखी है वो कौन सा आएगा, यानी वर्तनी संबंधी शुद्ध अशुद्धि वाले आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। बताइए क्या आएगा इसमें सही जवाब। तो सही जवाब आएगा इसमें वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी आएगा पुस्तकालय। ये पुस्तकालय था, ध्यान रखना। तो ऑप्शन नंबर डी आएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है उसने कहा था कहानी का शीर्षक अत्यंत उपयुक्त है। तो आपको शीर्षक बोल्ड अक्षर में दिख रहा है, इसके बारे में बताना है कि इसकी जगह जो उपयुक्त शब्द है वो कौन सा है। सही जवाब बताएं क्या आएगा इसकी जगह। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे शीर्षक नहीं था ये, ये हम बोलने में क्या गलती कर जाते हैं क्योंकि हमने सोचा सही है, लेकिन शीर्षक है ये, शीर्षक। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी आएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है शारीरिक आरोग्य और आरोग्य के लिए प्रातः एवं संध्याकालीन भ्रमण अत्यंत लाभप्रद माना गया है। तो बोल्ड अक्षर कौन सा है इसमें, आरोग्य। तो इसकी जगह आपको बताना है शुद्ध शब्द कौन सा आएगा। वर्तनी संबंधी शुद्धि आपको करनी है इसमें, क्या आएगा इसमें सही जवाब। तो आरोग्य ये नहीं आएगा इसमें, आरोग्य ऑप्शन नंबर डी वाला आएगा इसमें, आरोग्य। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है प्रधानमंत्री ने मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता की। तो इसमें बोल्ड अक्षर कौन सा है, बोल्ड अक्षर वो है मंत्रिमंडल। तो इसमें बताना आपको वर्तनी संबंधी शुद्धि करनी है, कौन सा आएगा इसमें सही जवाब। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा? ऑप्शन नंबर सी आएगा, मंत्रिमंडल। एक बार ये देखना, इसको चेक करना कि क्या ये सही है, ऑप्शन नंबर सी मंत्रिमंडल। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है देख के। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको अब शुद्ध वाक्य से संबंधित क्वेश्चन है, इसमें बताना है कि त्रुटि कहाँ पे है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन में आपको बताना है त्रुटि कहाँ पे है। तुम कक्षा में आते हो तो तुम्हारी पुस्तक साथ क्यों नहीं लाते? तो इसमें बताना है आपको त्रुटि कहाँ पे है। तो इसमें त्रुटि है ऑप्शन नंबर बी में। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी में। तो तुम्हारी पुस्तक साथ क्यों नहीं लाते हो, तो यहाँ पे शायद तुम्हारी नहीं आएगा, इसमें आएगा तुम कक्षा में आते हो तो पुस्तक साथ क्यों नहीं लाते, तो तुम्हारी नहीं आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको चौंतीस नंबर क्वेश्चन में बताना है कि इसमें अशुद्धि कहाँ पे है, त्रुटि कहाँ पे है इसमें। तुमने अपनी स्वेच्छा से यह काम किया है, तो क्या आएगा इसमें, वो आपको बताना है अशुद्धि कहाँ पे इसमें। तो इसमें आएगा तुमने अपनी नहीं आएगा, तुमने स्वेच्छा से यह काम किया है, बिल्कुल सही आएगा इसमें ये। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या है कि कारगिल युद्ध में सेना सेना वीरता के साथ लड़े, तो इसमें आपको अशुद्धि बतानी है कहाँ पे है, कहाँ पे इसमें अशुद्धि। तो इसमें जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी आएगा, युद्ध में सैनिक आएगा इसमें, न कि सेना। युद्ध में सैनिक वीरता के साथ लड़े। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि आपके द्वारा इतने परिश्रम से कमाया गया यह धन आखिर किस काम में आएगा। बताइए त्रुटि कहाँ पे इसमें। तो इसमें त्रुटि है वो ऑप्शन नंबर सी है, आपके द्वारा कमाया गया यह नहीं आएगा इसमें, धन किस काम आएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर सैंतीस से लेकर चालीस नंबर क्वेश्चन तक आपको समानार्थी शब्द बताना है। तो निवारण का आपको समानार्थी शब्द बताना, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे समानार्थी, समानार्थी शब्द बताना निवारण का कौन सा इनमें बताइए। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें मुक्ति। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आश्रय का बताना है आपको, आश्रय का बताइए समानार्थी शब्द कौन सा आएगा इनमें से। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी स्वीकार। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है इति का, इति का समानार्थी शब्द बताएं। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी भय। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है प्रत्याशित का समानार्थी शब्द बताना आपको, क्या आएगा इसमें? प्रत्याशी का समानार्थी शब्द है वो आएगा ऑप्शन नंबर ए संभावित।
क्या आएगा इसमें? संभावित। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि तीन दिन मेहमान चौथे दिन है, तीन दिन मेहमान चौथे दिन हैवान, लोकोक्ति का अर्थ आपको बताना है। लोकोक्ति से संबंधित आपके क्वेश्चन है, बताइए। तीन दिन मेहमान चौथे दिन हैवान, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा, मेहमान थोड़े दिन ही अच्छा लगता है, यानी अच्छा होता है, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको। घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, लोकोक्ति का अर्थ बताइए। तो चारों ऑप्शन में से जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें, अपने गांव या घर की अपेक्षा अन्यत्र अधिक समान। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जल में रहकर मगर से बेर, मुहावरे का अर्थ, सॉरी लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको। जल में रहकर मगर से बेर, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो क्या आएगा इसमें? आश्रयदाता को शत्रु नहीं बनाया जा सकता, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि घोड़ों का घर कितनी दूर, लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको। घोड़ों का घर है वो कितनी दूर, लोकोक्ति का अर्थ क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें, पुरुषार्थी व्यक्ति को सफलता सरल होती है, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि क्रिया का रूप किसके अनुसार बदलता है। जो क्रिया का रूप है वो किसके अनुसार बदलता है, क्रिया से संबंधित आपके क्वेश्चन है और बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। तो क्या आएगा इसमें सही जवाब? ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें, ये तीनों ही आएगा, बिल्कुल सही जवाब। यानी वचन, पुरुष और लिंग के अनुसार क्या है, क्रिया का रूप बदलता रहता है। बढ़ते नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको बताना है कि किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है वो आपके सामने विराजमान है और सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सीता गाती है, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है मैं खाना खा चुकी हूँ वाक्य में कौन सा क्रिया भेद है। मैं खाना खा चुकी हूँ वाक्य में कौन सा क्रिया भेद है ये आपको बताना है और सही जवाब होगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए संयुक्त, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि किस वाक्य में सकर्मक क्रिया है, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया है। चारों ऑप्शन आपके सामने है और सही जवाब होगा राम फल खाता है, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से विशेषण है, विशेषण से संबंधित क्वेश्चन आपके बताइए कौन सा इनमें से विशेषण है। तो इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी नया, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द से बना विशेषण छांटिए, संज्ञा शब्द से बना विशेषण कौन सा है वो बताना आपको। तो चारों ऑप्शन में से सही जवाब क्या होगा?
इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए दुखी। बिल्कुल सही जवाब आएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए दुखी आएगा। तो ये तो हो गया आपके हिंदी व्याकरण के 50 question Rajasthan high court LDC exam और Rajasthan high court group D exam 2020 के लिए। अब आपको बताना है कि ये 50 क्वेश्चन ये एलडीसी के लिए 100 नंबर के थे और ग्रुप डी के लिए 50 नंबर के थे। तो आपको बताना है कि इनमें से आपके कितने कितने नंबर आए हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये बताना है। अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर किया करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में आपको बेल आइकन दिख रहा है इसको भी आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास इसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप क्या है जल्द से जल्द क्लास को ज्वाइन कर सको और इस चीज़ का क्या है फ़ायदा उठा सको। अगर आपको कोई क्वेश्चन गलत लगता है तो एक बार कमेंट बॉक्स जरूर चेक कर लिया करो, वहाँ पे आपको क्या सभी सॉल्यूशन मिल जाएंगे। जो सभी होशियार स्टूडेंट है वो नीचे कमेंट ज़रूर करते हैं और बताते हैं सर यहाँ पे गलती होती है तो इसको थोड़ा सुधारें। तो इस तरह से आप भी क्या देख लिया करो, हो सकता है कि एक आधे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। अगर फिर भी कोई गलती आती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, आपको बता दिया जाएगा उसका उत्तर। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।